अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे घर में एकदम हंड्रेड परसेंट मार्केट के जैसी नारियल बर्फ़ी, वो भी बहुत आसानी से और बहुत कम इंग्रेडिएंट्स के साथ। और इसका जो फाइनल रिज़ल्ट आता है फ्रेंड्स, वो एकदम एकदम बाज़ार के जैसा बनके तैयार होता है, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। यहाँ पे मैंने दो कप फ्रेश नारियल को फ़ाइन ग्रेट कर लिया है, उसका ब्लैक पार्ट निकाल के। मैं यहाँ पे फ्रेश नारियल यूज़ कर रही हूँ क्योंकि उसके अंदर जो मिल्क और ऑयल होता है उससे हमारी बर्फ़ी का टेस्ट जस्ट डबल हो जाएगा। आप फ्रेश नारियल की जगह पे बिल्कुल जो मार्केट में डेसिकेटेड कोकोनट मिलता है वो भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ दोनों को मिक्स करके यूज़ करूँगी, लेकिन हमें जो एकदम ये फ़ाइन वाला होता है यही वाला यूज़ करना है, क्योंकि जो नारियल बर्फ़ी हम बाहर से भी लाके खाते हैं उसमें ये फ़ाइन वाला ही यूज़ होता है। बस अपनी बर्फ़ी बनाने से पहले एक बार इसे खाकर चेक कर लें कि इसका टेस्ट वगैरह तो ठीक है, आपकी रेसिपी ना ख़राब हो। और यहाँ पे मैंने हाफ़ कप गुनगुने मिल्क में चार पाँच स्ट्रैंड केसर के और थोड़ा सा येलो फूड कलर डाल दिया है, ये बिल्कुल ऑप्शनल है। यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया है और इसमें हम डालेंगे एक कप मिल्क, 250 एम एल है ये, और हाफ़ कप इसमें क्रीम भी यूज़ करेंगे, जो सिंपल मिल्क के ऊपर क्रीम होता है, लेकिन अभी मैं यहाँ पे सिर्फ मिल्क डालूँगी। आप दोनों चीज़ें एक साथ भी डाल सकते हैं। अगर ये रॉ मिल्क है तो एक बॉयल आने के बाद इसमें जो नारियल हमने ग्रेट करके रखा है वो डाल देंगे। और यहाँ पे इसको डालने के बाद फ्लेम को मीडियम करके और थोड़ा सा मिक्स कर लेते हैं। इसे एक बार अच्छे से मिक्स करने के बाद जो हमें हाफ़ कप क्रीम डालना था, जो मिल्क के ऊपर रहता है सिंपल, वो डाल देंगे। और इसमें जितना भी लिक्विड है चार से पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए सारे को अच्छे से ड्राई कर लेते हैं। पहले इसे मीडियम फ्लेम पे मिक्स करके पकाते हुए चार से पाँच मिनट हो गया है और जो भी मिल्क का लिक्विड था यहाँ आप देख लें ड्राई होने लगा है। तो उसी के साथ जो हमने फूड कलर और केसर घोल के रखा था वो डाल देंगे और तीन से चार मिनट तक थोड़ा सा और मिक्स करते हुए पकाएंगे। इसका जो भी लिक्विड है वो एकदम कम्प्लीटली अच्छे से ड्राई हो जाना चाहिए। तो तब तक हम इसे थोड़ा सा पका लेते हैं। इसे तीन से चार मिनट हो गया है लगातार चला के पकाते हुए। अब इसमें जो भी लिक्विड है वो ड्राई हो गया है। तो जब इतने स्टेज पे ये पहुंच जाएगा, ऐसे इकट्ठा होने लगेगा, उसके बाद यहाँ पे इसमें हम डालेंगे एक टेबल स्पून घी और दो से तीन इलायची को मैंने थोड़े से शक्कर के साथ पीस लिया है वो डाल देते हैं। थोड़ा सा इसको मिक्स करेंगे। घी डालने से क्या होगा कि हमारे बर्फ़ी में अच्छा सा शाइन तो आएगा और इसका टेस्ट भी इन्हेंस होगा।
इसको मिक्स करने के साथ अब इसमें हम डालेंगे कंडेंस मिल्क, जो कि घर पे बना हुआ है और ये बहुत ज़बरदस्त तरीके से बहुत आसानी से बन जाता है, जिसकी रेसिपी आपको मेरे चैनल पे और एंड स्क्रीन पे भी मिल सकता है, तो आप आसानी से घर में बना सकते हैं। तो यहाँ पे सारा हम इसमें डाल देंगे। अगर आप कंडेंस मिल्क नहीं यूज़ करना चाहते हैं तो इसके जगह पे आप, हमारा दो कप नारियल था तो हाफ़ कप से थोड़ा कम आप शुगर यूज़ कर सकते हैं। जब आप शक्कर डालेंगे तो यहाँ पे फिर से लिक्विड हो जाएगा थोड़ा, तो आपको उस लिक्विड को भी थोड़ा ड्राई करना पड़ेगा। तो इसे अब हम बहुत अच्छे से चार से पाँच मिनट तक भूनेंगे, या जब तक भूनेंगे जब तक ये कम्प्लीटली पैन को नहीं छोड़ देगा। यहाँ पे हमें फ्लेम को लो टू मीडियम रखना है और इसे कंटिन्यूअसली चलाते भी रहना है। कंप्लीट इंग्रेडिएंट्स के लिस्ट आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से आप चेकआउट कर सकते हैं। तो इसे हम चार से पाँच मिनट तक ऐसे मिक्स करते हुए पका लेते हैं। यहाँ पे इसे पकाते हुए चार से पाँच मिनट हो गया है, पैन को भी छोड़ने लगा है, लेकिन अभी इतने पे इसे हमें नहीं निकालना है जब तक ये कम्प्लीटली पैन को एकदम नहीं छोड़ दे और इकट्ठा ना हो जाए। इससे हमारी जो नारियल की बर्फ़ी होगी उसके टेस्ट में भी फ़र्क आएगा। तो यहाँ पे आपको जल्दी बिल्कुल नहीं करना है जब तक ये कम्प्लीटली एकदम अच्छे से इकट्ठा नहीं हो जाए। आप यहाँ देख सकते हैं इसे फिर से तीन से चार मिनट हुआ है और ये भी कितना अच्छे से इकट्ठा होने लगा है। तो इतने स्टेज तक आपको अपनी ये बर्फ़ी रेडी कर रही है। यहाँ पे एक प्लेट में मैंने थोड़ा सा घी लगा के ग्रीस कर लिया है। तो जो हमारा बर्फ़ी का मिक्सचर है इसमें निकाल लेते हैं और किसी स्पैचुला या स्पून से इसको हम थोड़ा सा अच्छे से फ्लैट कर लेंगे। बहुत पतला नहीं करना है बर्फ़ी को, इसकी थिकनेस थोड़ी अच्छी रखेंगे। तो इसे हम थोड़ा सा अच्छे से स्मूथ कर लेते हैं। इसको मैंने अच्छे से स्मूथ कर लिया है, इसकी थिकनेस भी आप देख सकते हैं। अब इसको हम थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे ताकि थोड़ा सा सेट हो जाए और इसके ऊपर हम चांदी का वरक भी लगा देते हैं। ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आपको ना लगाना हो तो आप ना लगाएं। यहाँ पे ही हमारी बर्फ़ी अभी सेट हो रही है, लेकिन इसका कलर और देखने में ही कितना टेम्पटिंग और डिलीशियस लग रहा है। तो इसको पहले थोड़ा सा सेट होने देते हैं, फिर हम कट भी करेंगे इसे और इसका टेक्सचर भी आपको दिखाएंगे कितना ये ज़बरदस्त बनके तैयार होता है। तो यहाँ पे इसे अब हम कट कर लेते हैं। जब थोड़ा सा सेट हो जाएगा उसके बाद कट करेंगे और कट करने के बाद इसे हम निकाल लेंगे। बहुत आसानी से निकल जाता है और यहाँ पे बिल्कुल बाज़ार के जैसी हमारी नारियल बर्फ़ी बनके तैयार हो गई है। जब आप इसे खाएंगे तो आपको बिल्कुल यकीन नहीं होगा कि आपने इतने आसानी से इतने कम इंग्रेडिएंट्स में इसे घर में रेडी किया है। ये बहुत ही मॉइस्ट और सॉफ्ट बनता है और जैसे बाहर वाली हम बर्फ़ी खाते हैं हल्की सी चुई उस टाइप का एकदम तैयार हुआ है। जिस स्टेप के साथ हमने इसे बनाया है कंडेंस मिल्क और थोड़ा सा क्रीम यूज़ करके, और सारे स्टेप को आप फॉलो करेंगे तो आपकी रेसिपी बिल्कुल हंड्रेड परसेंट मार्केट के जैसे बनके तैयार होगी।
तो आप भी इस मज़ेदार रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो अपने फैमिली फ्रेंड्स के साथ बिल्कुल शेयर करना ना भूलें ताकि वो भी ट्राई करें। शुगर और नारियल का कॉम्बिनेशन होता ही है ज़बरदस्त, लेकिन आप जब इस तरीके से अपनी बर्फ़ी बना के खाएंगे नारियल की तो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। आपको बिल्कुल यकीन नहीं होगा कि आपने इसे इतना आसानी से घर में रेडी किया है। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। और भी अच्छी अच्छी Recipes वीडियोस के लिए आपसे रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है। और यहाँ पे देख के लग रही है ना मेरी बर्फ़ी एकदम मार्केट के जैसी, तो आप भी इसे जल्दी से ट्राई करें और भी अच्छी अच्छी Recipes वीडियोस के लिए चैनल से जुड़े रहें। Thanks for watching.